गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BA Bsc 1st Semester students के बारे में, जिन्होंने फर्स्ट टाइम एग्ज़ाम देना है englishcompulsory सब्जेक्ट का और Punjabi compulsory सब्जेक्ट का न्यू सिलेबस 2023 के अकॉर्डिंग। इस बार से न्यू सिलेबस अपडेट हुआ है कि englishcompulsory और Punjabi compulsory का एग्ज़ाम 100 मार्क्स का होगा। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स कमेंट करके अपने डाउट्स पूछ रहे हैं, तो हम इस वीडियो में सारा कुछ क्लियर कर देते हैं आपको। सबसे पहले आपको बता दें कि BA Bsc 1st Semester का englishcompulsory और Punjabi compulsory का एग्ज़ाम 100 मार्क्स का होगा और ये फर्स्ट टाइम है जब Gndu University 100 Marks का एग्ज़ाम ले रही है इन दोनों सब्जेक्ट्स का। नहीं तो पहले 50 मार्क्स का एग्ज़ाम ही होता था, लेकिन अब से 100 मार्क्स का एग्ज़ाम होगा और जो पासिंग मार्क्स है वो 40% मार्क्स होंगे आउट ऑफ 100। और जो सिलेबस है वो सेम उतना ही है जितना पहले आता था और जो एग्ज़ाम पैटर्न है वो भी सेम है, जैसा कि आप अपने न्यू सिलेबस में देख सकते हो। जो चीज़ चेंज हुई है वो बस इतनी हुई है कि 50 मार्क्स का एग्ज़ाम पहले आता था, अब बस 100 मार्क्स का हुआ है। अगर हम बात करें englishcompulsory एग्ज़ाम के बारे में तो जो ग्रामर सेक्शन है वो वन वन मार्क्स के पहले 20 क्वेश्चन आते थे, तो इस बार 40 क्वेश्चन आएंगे। जो पैराग्राफ 2 आते थे फाइव फाइव मार्क्स के, वो अब टेन टेन मार्क्स के होंगे। और जितने क्वेश्चंस पहले आते थे उतने ही आएंगे इस बार भी, बस उनके मार्क्स इंक्रीज़ कर दिए गए हैं, जिसका मतलब आपने थोड़े ज़्यादा पेजेस फिल करके आने हैं, तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। आपने सबसे पहले अपना सिलेबस देखना है और उसी में आपको एग्ज़ाम पैटर्न भी मिल जाएगा। और फिर आपने इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस देखने हैं और फिर आपने प्रीवियस ईयर Question Paper देखने हैं साल 2022 का, साल 2021 का और साल 2020 का, तीनों का। और फिर लास्ट में आपने वो वाली वीडियो भी ज़रूर देखनी है जिसमें हमने आपको डिटेल में बता दिया है कि englishcompulsory का एग्ज़ाम कैसे अटेंड करते हैं। उसमें 50 मार्क्स के अकॉर्डिंग बताया गया है, तो आपने 100 मार्क्स को लेकर ही समझना है क्योंकि बस मार्क्स ही इंक्रीज़ हुए हैं। ये सारा कुछ आपने अच्छी तरह देखना है जिससे आपकी हेल्प हो जाएगी और आपको आइडिया मिल जाएगा एग्ज़ाम के बारे में। और सारा कुछ आपको इसी चैनल पर मिल जाएगा, syllabus, exam pattern, important questions, previous year Question Paper की वीडियोस साल 2022, 2021 और 2020 तीनों का। और अगर आपको ना मिले तो आप कमेंट कर देना, हम आपको वीडियो का लिंक प्रोवाइड कर देंगे कमेंट में। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, englishcompulsory एक ऐसा सब्जेक्ट है इसमें सबसे ज़्यादा सप्ली आती है BA 1st Semester students की। तो BA 1st Semester students अच्छी तरह एग्ज़ाम की तैयारी करके जाएं और पेपर में सभी क्वेश्चंस कर कर आएँ जितना आपको बोला गया होगा अटेंड करने को। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। तब तक इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना। Thank you.